मैं जब इस तरह की कविताएं सुनाता हूं तो मैं भी उत्तर प्रदेश में था, तो वहां के एक मंत्री कहने लगे, विनीत मैंने जब भी तुम्हें सुना है तुम राजनीति के खिलाफ बहुत कड़वा बोलते हो, बहुत तीखा बोलते हो, क्या करती हमारी सरकारें? हमने तो 10-10 लाख रुपए की गड्डियां बांटी उन विधवाओं को, उन शहीदों को जिनके पति न्यौछावर हो गए, बेटे न्यौछावर हो गए, और क्या करती सरकार? मैंने कहा मंत्री महोदय 10 लाख रुपए की गड्डी से विधवाओं के सिंदूर की कीमत तोलना चाहते हैं, घुंघरू पायल काजल की कीमत तोलना चाहते हैं। डूंगरपुर के बहुत प्यारे दोस्तों, कोई नेता व्यक्ति प्रवक्ता आपको यह कहता मिले कि 10 लाख रुपए गड्डी से हमने विधवाओं के सिंदूर की कीमत लौटा दी है, भूल जाना आज की रात vineet chauhan क्या चीखा क्या चिल्लाया। मैं 2 लाइन का कवि मानता हूं अपने आप को हिंदुस्तान में, और यहां मेरे जितने दोस्त फेसबुक फ्रेंड बैठे हैं, मैं दावा कर रहा हूं ये लाइन मैं बोलूंगा, उससे ज्यादा उन्हें याद होंगी ये। लेकिन आज सुन लीजिए जब मैंने उस नेता को उत्तर दिया, और यदि वो सो रहा हो तो उसके तकिए पर थप्पड़ की तरह आपकी तालियां पहुंचे, मैं उम्मीद करूंगा। मैंने कहा कि तुमने 10-10 लाख दिए हैं सैनिक की विधवाओं को, यदि आप तक पहुंची हो तो तालियां और डबल आनी चाहिए, vineet chauhan शुरू हो रहा है। मैंने उस नेता से कहा कि तुमने 10-10 लाख दिए हैं सैनिक की विधवाओं को, सोचा कीमत लौटा दी है वीर प्रसूता माओं को, लो मैं 20 लाख देता हूं तुम किस्मत के हेटों को, हिम्मत है तो मंत्री भेजे लड़ने अपने बेटों को, हिम्मत है तो मंत्री भेजे लड़ने अपने बेटों को, हिम्मत हो तो मंत्री भेजे लड़ने अपने बेटों को। यह हिंदुस्तान की जमीन है सर, सैनिकों के लहू से रक्तिम भाषाएं लिखने वाली मिट्टी है ये। राजस्थान के बारे में कहा जाता है, हमारे बाहर के लोग मुमताज जी हैं, कहते तुम्हारे यहां पानी नहीं है बिल्कुल भी, बड़े सूखे में रहते हो। 4 लाइन में अशोक वो कह देता हूं, उसके बाद सुनिए हमारा पानी कहां है। 4 लाइन सुने तो कविता के लोग शायद समझेंगे कि जहां शीशले निज करतल पर युद्ध किया करते हैं। जो कविता के लोग वो ताली बजाए, बाकी पड़ोसी से पूछे इसका मतलब क्या है, कहां है राजस्थान का पानी? जहां शीशले निज करतल पर युद्ध किया करते हैं और मान के धनी प्राण धन वार दिया करते हैं। राजस्थानी धरा, राजस्थानी धरा शौर्य की कथा कहा करती है, पानी कम है मगर रक्त की नदी बहा करती है, पानी कम है मगर रक्त की नदी बहा करती है, पानी कम है मगर रक्त की नदी बहा करती है, पानी कम है मगर रक्त की नदी बहा करती है। जब नीरज पढ़ रहे थे अलवर में, तो उनके साथी था एक नरेंद्र नाम का, वो करगिल के युद्ध में गया। आप सब लोग कहेंगे इसमें कौन सी बड़ी बात है, हमारे बेटे भी तो सरहदों पर गए हैं। लेकिन जो बात मैं बांट रहा हूं उसे भारी मन से बांट रहा हूं। 21 साल का नौजवान, 22 दिन उसको शादी को हुआ और 23वें दिन करगिल की चोटी पर था सर। वहां से उसे एक चिट्ठी लिखी अपनी उस पत्नी के नाम, महबूबा के नाम, जिससे उसने 21 दिन पहले फेरे लिए। ये अलग बात है चिट्ठी इतना लेट गांव में आई कि उससे पहले तिरंगे में लिपट के उसका शव गांव में आया। सर मैंने रोते रोते चिट्ठी को खोला और रोते रोते पढ़ा। उसमें एक शेर लिखा था, मेरी सारी कविताओं को तराजू के एक पलड़े में रखना और उस बच्चे के उस शेर को एक पलड़े में रखना, आपको लगेगा ये पलड़ा भारी है। उसे लिखा, यूं तो तुम्हारे इश्क पर ये जान भी कुर्बान है, मत बजाना डूंगरपुर वालों तालियां, अगली लाइन पर उठ सके तालियां आकाश तक पहुंचाना उस बेटे के नाम। ये तो हर कोई लिखता अपनी बहू के नाम, अपनी पत्नी के नाम। अगली पंक्ति लाजवाब हो गई हो तो आपका मन मिले कि यूं तो तुम्हारे इश्क पर यह जान भी कुर्बान है, पर मादरे वतन पे अपना इश्क भी कुर्बान है। कल्पना कीजिए टाइगर हिल है, उस पर एक सैनिक है, लहूलुहान है और एक चिट्ठी अपनी मां के नाम लिख रहा है। बस इसको सुन लीजिएगा कि मां तुम्हारा लाडला रण में अभी घायल हुआ है। मैं पंक्ति पंक्ति पर ध्यान चाहता हूं, मैं शुद्ध कविता पढ़ रहा हूं इस बार आपके सामने कि मां तुम्हारा लाडला रण में अभी घायल हुआ है, पर देख उसकी वीरता खुद शत्रु भी कायल हुआ है। रक्त की होली रचाए मैं प्रलय कर दिख रहा हूं, रक्त की होली रचाए मैं प्रलय कर दिख रहा हूं, मां उसी शोणित से तुमको पत्र अंतिम लिख रहा हूं, मां उसी शोणित से तुमको। देखिए मैं इसमें बार बार कहूंगा नहीं, आप ताली बजाएं, आपका जहां मन करे मुझे हौसला देते रहिए, मैं कविता बिना उसके बोलूंगा इसको। मां तुम्हारा लाडला रण में अभी घायल हुआ है, पर देख उसकी वीरता खुद शत्रु भी घायल हुआ है। रक्त की होली रचाए मैं प्रलय कर दिख रहा हूं, मां उसी शोणित से तुमको पत्र अंतिम लिख रहा हूं कि युद्ध था भीषण मगर मैं इंच भी पीछे हटा हूं। कहा है कविता के पार की इस लाइन पर तय हो जाएगा कि युद्ध था भीषण मगर मैं इंच भी पीछे हटा हूं, मां तुम्हारी थी शपथ मैं आज इंचों में कटा हूं, मां तुम्हारी थी शपथ मैं आज इंचों में कटा हूं, मां तुम्हारी थी शपथ मैं आज इंचों में कटा हूं। एक गोली वक्ष पर कुछ देर पहले ही लगी है, मां कसम दी थी जो तुमने आज मैंने पूर्ण की है। तो छा रहा है सामने लो आंख के आगे अंधेरा, पर उसी में दिख रहा है मां मुझे नूतन सवेरा। कह रहे हैं शत्रु भी मैं जिस तरह पैदा हुआ हूं, लग रहा है सिंघनी की कोख से पैदा हुआ हूं। दुआएं आपकी। लग रहा है सिंघनी की कोख से पैदा हुआ हूं, तो ये न समझो मां कि मैं चिर नींद लेने जा रहा हूं, ये न समझो मां कि मैं चिर नींद लेने जा रहा हूं, मैं तुम्हारी कोख से फिर जन्म लेने आ रहा हूं, मैं तुम्हारी कोख से फिर जन्म लेने आ रहा हूं, मैं तुम्हारी कोख से फिर जन्म लेने आ रहा हूं। दो पंक्ति पिता को लिखता सुनता हूं, वो पिता सौभाग्यशाली होते हैं जिनकी अर्थी को उनके बेटे कंधा देते हैं। इतिहास में पहली बार हमारे जवान बेटे की अर्थियों को हमारे पिताओं ने, दादाओं ने कंधे दिए, मुखाग्नियां दी। कैसा लगा उस पिता को जिसे जवान बेटे की अर्थी उठाई होगी। दो पंक्ति आंसू रोक करके सुनिएगा। दुर्गादान जी हमारे राजस्थानी के बड़े कवि हैं, उन्होंने राजस्थानी में लिखी थी, मैंने उसे हिंदी में अनुवाद कर दिया। मैं उसे रोते हुए पढ़ रहा हूं, आप तालियों के हुजूम में से गायब कीजिएगा। जितनी भारी लगती है ये शेषनाग को धरती, कैसी लगा होगा पिता को। जितनी भारी लगती है ये शेषनाग को धरती, उतनी भारी लगी पिता को खुद बेटे की अर्थी, उतनी भारी लगी पिता को खुद बेटे की अर्थी। तो दो पंक्ति पिता कहता है कि मैं तुम्हें बचपन में पहले ही बहुत दुख दे चुका हूं और कंधों पर खड़ा हो आसमां सर ले चुका हूं। तुम सदा कहते न थे ये ऋण तुझे भरना पड़ेगा, एक दिन कंधों पे मुझको ले तुझे चलना पड़ेगा। पर पिता वह भार अपना तनिक हल्का कर न पाया, तुम मुझे करना क्षमा, मैं पितृ ऋण को भर न पाया, तुम मुझे करना क्षमा, मैं पितृ ऋण को भर न पाया। ओ पिता, यह प्रश्न मुझको आज तक भी खा रहा है, आज भी यह सुत तुम्हारे कंधों पर ही जा रहा है, आज भी यह सुत तुम्हारे।
दो पंक्ति भाई को लिखता है। हमारे गांवों में कहावत है, वो जो पर्वत की चोटी पर बंदूक लेकर खड़ा है ना, वो बंदूक नहीं है, वो मेरे बाईं भुजा की ताकत है, मेरी बाईं भुजा है। मैं अंतिम दो लाइनों के बीच कहने से पहले ये लाइन मेरे छोटे भाई अशोक चारण को सौंप रहा हूं, जो मुझसे भी अच्छा तेवर में आजकल वीरस पढ़ रहा है। मुझे लगता है मैं ऐसी भाषा मैं क्यों नहीं लिख पाया कि मैं उसे सौंप रहा हूं। भाई कब याद आता है, सुन अनुज रणवीर गोली बाह में जब आ समाई। तेवर देखे भाई कब याद आता है, मैं रोमांचित हूं उस लाइन को पढ़ते समय। सुन अनुज रणवीर गोली बाह में जब आ समाई, ओ मेरी बाई भुजा उस वक्त तेरी याद आई। ओ मेरी बाई भुजा, कारण समझना, ओ मेरी बाई भुजा उस वक्त तेरी याद आई। मैं तुझे बाहों से अब आकाश दे सकता नहीं हूं, बचपन में खिलाया होता है, मैं तुझे बाहों से अब आकाश दे सकता नहीं हूं, लौट कर भी आऊंगा विश्वास दे सकता नहीं हूं, पर अनुज विश्वास रखना मैं नहीं थक कर पड़ूंगा। तुम भरोसा पूर्ण रखना सांस अंतिम तक लड़ूंगा, तुम भरोसा पूर्ण रखना सांस अंतिम तक लड़ूंगा। अब तुम्ही को सौंपता हूं बस बहन का ध्यान रखना। कविता बारीक होती, आंसुओं की यात्रा चाहती, एक भी आंसू छलके उसे छलकने दीजिएगा। अब तुम्ही को सौंपता हूं बस बहन का ध्यान रखना, जब पड़े उसको जरूरत वक्त पर सम्मान करना, जब पड़े उसको जरूरत वक्त पर सम्मान करना। तुम उसे कहना कि रक्षा पर्व जब भी आएगा भाई अंबर में नजर आशीष देता आएगा। रिश्ते की सारी डोर चिता की राख पर जल जाती होंगी, टूट जाती होंगी, लेकिन पत्नी की पीड़ाएं अगले जन्म तक चली जाती है। यह मेरा अंधविश्वास भी हो सकता है, लेकिन इंडियन माइथोलॉजी में यह माना गया है तो मैंने इसे लिख दिया है। सबसे कुछ कहा है, पत्नी से कुछ मांगा है, बस यही इस कविता का विशिष्ट भाव है। अंत में तुमसे प्रिय मैं आज भी कुछ मांगता हूं, है कठिन देना मगर निष्ठुर हृदय हो मानता हूं। तीन असंभव शर्तें हैं। डूंगरपुर के बहुत पढ़े लिखे लोगों, कोई भी पत्नी विधवा होने के बाद इसे नहीं निभा सकती, लेकिन वो सैनिक है तो अपनी पत्नी से उम्मीद कर रहा है कि अंत में तुमसे प्रिय मैं आज भी कुछ मांगता हूं, है कठिन देना मगर निष्ठुर हृदय हो मानता हूं कि तुम अमर सौभाग्य की बिंदिया सदा माथे सजाना, हाथ में चूड़ी पहनकर पांव में मेहंदी रचाना। और कारण भी बताता है क्यों, तुम नहीं वैधव्य की प्रतिमूर्तिया की साधिका हो, तुम अमर बलिदान की पुस्तक की पहली भूमिका हो, तुम अमर बलिदान की, तुम अमर बलिदान की पुस्तक की पहली भूमिका हो। जानता हूं बालकों के प्रश्न को सुलझे ना होंगे, जानता हूं बालकों के प्रश्न को सुलझे ना होंगे, सैकड़ों ही प्रश्न होंगे जिनमें वे उलझे तो होंगे। पूछते होंगे कि पापा हैं कहां कब आएंगे और हमको साथ लेकर घूमने कब जाएंगे, पापा हमको छोड़कर जाने कहां बैठे हुए हैं, क्या उन्हें मालूम है कि उनसे हम रूठे हुए हैं। बच्चे जिद करते हैं, क्या उन्हें मालूम है कि उनसे हम रूठे हुए हैं, तो तुम उन्हें समझाना कि उस जिद पे अड़ जाते नहीं हैं। और ज्यादा जिद करते हैं उनके पापा घर आते नहीं हैं, ज्यादा जिद करते हैं उनके पापा घर आते नहीं हैं। मैं यहाँ कुलदीप के हित शौर्य किस्से गढ़ रहा हूं, एक आधी सी प्रतिज्ञा उसके हिस्से कर रहा हूं। वंश की पावन धरोहर अब तुम्ही को सौंपता हूं और मैं दुश्मन की गोली बल प्रभंजन रोकता हूं। तुम अकेली हो नहीं इस धैर्य को खोने न देना, भर उठे दुख से हृदय पर आंख को रोने न देना, भर उठे दुख से हृदय पर आंख को रोने न देना। सप्त पद की यात्रा से अंत में तुमसे प्रिय मैं आज भी कुछ मांगता हूं। अब मैं कविता का कोई अनुवाद नहीं करूंगा, समझ में आए तो मुझे विदा कीजिएगा। सप्त पद की यात्रा से तुम मेरी अर्धांगिनी हो, मुझे विदा कीजिए, मैं कविता की भाषा में विदा हो रहा हूं। सप्त पद की यात्रा से तुम मेरी अर्धांगिनी हो, 7 जन्मों तक बजोगी तुम अमर वैराग्नी हो, 7 जन्मों तक बजोगी तुम अमर वैराग्नी हो। इसलिए अधिकार तुमसे बिन बताए ले रहा हूं, इसलिए अधिकार तुमसे बिन बताए ले रहा हूं। मांग का सिंदूर तेरा मातृभू को दे रहा हूं।